सर्दियों में आलू गोभी, प्याज, टमाटर के पराठे खा खा कर के बोर हो गए हैं ना? तो चलिए आज बनाते हैं बथुए के पराठे। Hello everyone, welcome to real kitchen blog. आज हम बना रही हैं बथुए के पराठे। इसके लिए मैंने बथुए को धो करके अच्छे से उबलने के लिए रख दिया है और इसी के बीच में मैंने आलूओं को बीच में से कट करके नीचे दबा दिया है। तो इससे हमारे एक तीर से दो निशाने हो जाएँगे और हमारा काम आसान हो जाएगा। अब जब तक ये हमारा बथुआ उबलता है दस मिनट में, तब तक हम आटा बना लेते हैं। आटे के लिए हमने थोड़ा सा नमक डाल करके इसमें गर्म पानी से इसको गूंद लिया है, क्योंकि सर्दियाँ हैं ना तो इससे जो है गर्म पानी से अच्छा रहता है। अब इसमें जो है थोड़ा थोड़ा पानी डालते जाएं, गर्म पानी से गूँथें और एक बिल्कुल सॉफ्ट डो आप तैयार कर लें। जब तक ये पराठे आटा हमारा बनता है तब तक हमारा बथुआ उबल जाएगा। और ये पराठे इतने टेस्टी बनते हैं ना, बस क्या बताऊँ। जितना आप तीखा पसंद करते हैं उतनी मिर्चें ले लें और उनको जो है कूट लें। कुटी हुई मिर्चियों का टेस्ट ज़्यादा अच्छा आता है कंपैरेटिवली प्यूरे के। अब हमें अदरक, लहसुन और हींग का पेस्ट बनाना है। इसमें आप जो है हींग का कंटेंट थोड़ा ज़्यादा रखें और इसको भी अच्छे से कूट लें। जब इसको कूट लें अच्छे से तो इसको भी एक तरफ को कर दें। ये देखिए इस तरीके से ही कूट जाएगा। अब हमें क्या करना है, जो हमने आलू बॉईल किए थे उनको एक तरफ निकाल लेंगे और थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे। अब बथुए को भी निकाल करके ठंडा कर लेंगे। दूसरी तरफ बेटी ने चाय चढ़ा दी है, क्योंकि मौसम सुबह साढ़े पाँच बजे का है ये और ठंड भी लग रही थी। तो जब तक मेरा बथुआ ठंडा होता है तब तक मैंने सोचा कि क्यों ना बेटी के हाथ की चाय पी जाए। और जब तक बथुआ ठंडा हो मैंने ली चाय की चुस्की और फिर मैं लग गई अपने काम पे, क्योंकि पराठे भी ज़रूरी हैं। ये देखिए हमारा बथुआ ठंडा हो गया है और इसको मैंने अच्छे से स्क्वीज़ कर लिया। आप हाथ से कर सकते हैं तो हाथ से कर लीजिए, अदरवाइज़ कोई कपड़ा लेकर के कॉटन का, उससे आप अच्छे से पानी को रिमूव कर लीजिए। अब हाथ से ही आप इसको निकाल लीजिए या फिर सिलबट्टे और पिसने से भी आप इसे पीस सकते हैं। अब क्योंकि हमारे आलू काफ़ी नरम है और गर्म भी है, और तो इसको मैंने हाथों से ही स्क्वीज़ कर लिया और जो है मुझे उसकी ज़रूरत ही नहीं पड़ी कद्दूकस की। तो ये थोड़ा थोड़ा सा जब मोटा सा टेस्ट आता है ना आलूओं का बीच में, तो वो बहुत अच्छा लगता है, बजाय कि उसको कद्दूकस करने के। आप जो है अब इसके अंदर डाल देंगे थोड़ी सी हरी मिर्ची, धनिया और अदरक लहसुन का पेस्ट और थोड़ा सा सूखा धनिया, नमक, लाल मिर्च और थोड़ा सा कश्मीरी मिर्च और थोड़ा सौंठ और अमचूर पाउडर, और इसको आप जो है अच्छे से मिला लें। अब ये पेस्ट हमारा तैयार हो गया है। हालांकि इसमें ना मेरा बथुआ थोड़ा सा कम रह गया। आप जब भी बनाएं तो बथुआ जो है ज़्यादा रखें, बहुत अच्छा टेस्ट आता है, क्योंकि इसमें से मैंने थोड़ा ना रायता भी बनाया था। अब आटे की लोइयाँ लेते जाएं और उसके अंदर इसकी फिलिंग को फिल कर दें। अब जो है नरम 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 आटा है, उसको आप हाथ से भी बनाएंगे ना तो फिर तो भी जो है काफ़ी अच्छी लोई इसकी बन जाएगी। और इस तरीके से आप बेलन की सहायता से इसे बेलते चले जाएँ। यहाँ पे ना बच्चे मुझे बहुत नोटिस करते हैं कि मम्मा आप ना बिना एक बार भी बेलन उठाए और कैसे जो है एकदम से रोटी पराठा पूड़ियाँ बना लेती हो। तो <laughs> मैंने कहा ये सब ना एक्सपीरियंस है। तो चलिए तवा गरम हो गया है हमारा और हम जो है पराठे बना लेते हैं। मैंने रात को ही घी निकाला था, यानी घर में ही बनाया था और तो उसी के मैंने पराठे बनाए हैं। बच्चों को घी के पराठे ज़्यादा पसंद हो, बच्चों को या सभी को पसंद लगते हैं। तो जो है इस तरीके से मैंने घी के पराठे बनाए। आप भी बना के देखिएगा। इस ये बथुए के पराठे ना सर्दियों की जान है और ख़ासकर जो किडनी के पेशेंट है ना, मान लीजिए जिनके स्टोन वगैरह भी है, तो वो इसके उसमें जो है ना ये बथुए के पराठे हुए, बथुए का रायता हुआ या बथुए को बॉईल करके आप साग भी बनाते हैं तो वो भी ना बहुत फ़ायदा करता है। आप इस चीज़ को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, देखना आपको फ़ायदा मिलेगा। तो मेरे पराठे बनकर के तैयार हैं और मैं खुद भी नहा धो कर के तैयार हूँ क्योंकि मुझे भी आगे काम पे निकलना है। तो आज मुझे सारे पराठे बनाने ही हैं, बच्चों के भरोसे नहीं छोड़ सकती मैं। इसके साथ मैंने बनाया है रायता, आपको जो पसंद हो आप वो बनाएं। आपको रेसिपी कैसी लगी, अच्छी लगी तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you.